हाय एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने CSS स्टार्ट किया था और देखा था हम लोग कैसे तीन तरह से CSS लिख सकते हैं, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल। हम लोग नॉर्मली एक्सटर्नल अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ करेंगे, एक्सटर्नल CSS। और हमने देखा था कैसे बेसिक टेक्स्ट प्रॉपर्टी जो होती हैं, जैसे फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट मतलब टेक्स्ट का कलर कैसे चेंज कर सकते हैं, और फॉन्ट वेट, ये सब देखा था। फॉन्ट से रिलेटेड बेसिक प्रॉपर्टीज हम लोगों ने देखी थी। तो इस वीडियो में हम देखेंगे CSS selectors क्या होते हैं, कैसे हम लोग अलग अलग तरह के selectors का यूज़ करके अपने एलिमेंट्स को स्टाइल कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बस यही देखा था कि कैसे element सेलेक्टर को यूज़ करते हैं। मतलब अगर पी पी टैग को हमें स्टाइल करना है तो पी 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 ऐसे लिख के फिर ब्रैकेट लिख देंगे तो फिर वो स्टाइल हो जाएगा। एंकर टैग को लिखना है तो एंकर टैग लिख देंगे, एच वन को स्टाइल देना है तो एच वन लिख देंगे। लेकिन इसके अलावा भी हम लोग दूसरे selectors का यूज़ करके हम लोग स्टाइल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे class सेलेक्टर, id सेलेक्टर और एट्रीब्यूट सेलेक्टर। और एक बार रिकैप भी कर लेंगे हम लोग अपना element सेलेक्टर जो भी हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था। तो चलो स्टार्ट करते हैं प्रोजेक्ट। अपने इस प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में आ जाते हैं। यहाँ पे एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, CSS selector. इसको राइट क्लिक करके ओपन विथ VS Code कर लेते हैं। ओपन हो गया VS Code में। अब इसको यहाँ पे index.html नाम से एक फाइल दे देंगे, क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क एंड टैब, ये मेरा बॉयलर प्लेट कोड आ गया। अब यहाँ पर मैं लिखूंगा CSS selector. अब यहाँ पर थोड़ा सा कंटेंट लिख देते हैं ताकि हम लोग को स्टाइल करने के लिए कुछ रहे, कुछ हमारे पेज पे रहेगा तभी तो स्टाइल करेंगे। यहाँ पे h1 में एक डाल देता हूँ, एक यहाँ पर और क्या डाल दें, एक पी टैग पी टैग डाल देते हैं और एक ul और li भी डाल देते हैं, मतलब एक अनऑर्डर्ड लिस्ट भी डाल देते हैं यहाँ पे। इसके अंदर क्या लिखेंगे, आ, चलो कुछ लिख देते हैं, HTML लिख दिया मैंने। फिर इसको डुप्लीकेट, शिफ्ट डाउन एरो से डुप्लीकेट कर दिया, यहाँ पे CSS लिख दिया और फिर जावा स्क्रिप्ट लिख देते हैं यहाँ पे। बस हमारे पेज को कुछ स्टाइल करने के लिए रहे इसीलिए बस लिख रहे हैं। यहाँ पर एक एच एच टू डाल देते हैं, वेब टेक्नोलॉजीज।
ये डाल दिया मैंने, तो इतना चीज़ मैंने लिख दिया है, ठीक। अब इसको ओपन विथ लाइव सर्वर कर लेते हैं एक बार। ये मेरा लाइव सर्वर के साथ यहाँ पे ओपन हो गया है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि HTML का कलर रेड रहे, ठीक। HTML का बाय डिफ़ॉल्ट अगर लोगो हम लोग देखेंगे, HTML अगर केवल बस ऐसे ही सर्च करके यहाँ पर देखेंगे तो इसका कलर हल्का सा रेड होता है, मतलब इसके लोगो का कलर। तो मैं ये चाहता हूँ इसका कलर मैं रेड रखूँ। CSS का कलर मैं CSS अगर मैं सर्च करूँगा यहाँ पर तो ये देखो ब्लू कलर का होता है CSS। तो मैं चाहता हूँ CSS का ये वाला कलर रहे। फिर जावास्क्रिप्ट अगर मैं यहाँ पे सर्च करूँ, ठीक, तो जावास्क्रिप्ट का ये कलर होता है येलो टाइप में, ठीक। तो और फिर उसके बाद रिएक्ट भी सर्च कर लेते हैं यहाँ पे। रिएक्ट का ऐसा ब्लू, स्काई ब्लू कलर होता है इस टाइप में। तो आ, मुझे हर एक का अलग अलग कलर देना है। फिर उसके बाद टेलविंड है यहाँ पर, टेलविंड भी देख लेते हैं। टेलविंड इसका क्या कलर होता है, इसका ये कलर होता है। इसकी वेबसाइट पे ही जाके देख लेते हैं हम लोग क्या कलर है। तो इसका ये कलर है, ये देखो यहाँ पर ये कलर है, ठीक। तो हमें ये इन सबको इतना अलग अलग कलर देना है, ठीक। तो एक तो तरीका है कि हम लोग यहीं पे सीधा दे दें स्टाइल कलर, जो भी इसका कलर है अलग अलग। लेकिन हम लोगों ने ये देखा था कि हम लोग इनलाइन स्टाइल नहीं यूज़ करेंगे, हम लोग एक्सटर्नल स्टाइल शीट यूज़ करेंगे। तो चलो हम लोग एक्सटर्नल स्टाइल शीट यूज़ करते हैं और यूज़ करके देखते हैं पहले कैसे अभी अभी जो हमारे पास सेलेक्टर है उसका यूज़ करके कैसे हम लोग कर सकते हैं, ठीक। अभी आ, कैसे कर सकते हैं। तो style dot C S S मैंने ये, ये CSS file create कर दी। अब यहाँ पर मैं इसको लिंक करूँगा। लिंक करने के लिए क्या करना है, बस लिखना है लिंक CSS, ये ऑटोमेटिक लिंक हो जाएगा। यहाँ पर बस ये याद रखना है फाइल का नेम एग्जैक्ट सेम होना चाहिए। अगर इससे डिफरेंट हो गया, ये दोनों अलग, तो कनेक्ट नहीं होगा, तुम्हारा स्टाइल कनेक्ट नहीं होगा और काम नहीं करेगा, ठीक। तो देखो मैंने स्टाइल को कनेक्ट कर दिया है। अब फिर आ, मैं ये चाहता हूँ इस HTML का कलर ये हल्का सा रेड हो जाए, ठीक। तो HTML को चलो रेड कलर देते हैं पहले। तो HTML कौन सा Element है, li है ये। तो li अगर सेलेक्ट करके li से ऐसे सेलेक्ट करेंगे, लास्ट वीडियो हम हम लोगों ने देखा था Element को लिख के हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी Element होता है वहाँ पे। तो li लिखा, कलर कर दिया रेड, और इसमें ये कलर की स्पेलिंग जो होती है मेनली CSS में या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, वो अमेरिकन इंग्लिश होती है। हम लोग ब्रिटिश इंग्लिश लिखते हैं COLOUR, यहाँ पे ब्रिटिश इंग्लिश नहीं, यहाँ पे अमेरिकन इंग्लिश होती है। धीरे धीरे ये ये COLOR लिखते लिखते इतनी आदत आपकी पड़ जाएगी कि वो जो COLOUR वाली स्पेलिंग है वो आपको गलत लगने लगेगी। तो यहाँ पर देखो मैंने दिया LI का कलर रेड, अब ये देखो सारे का रेड कलर हो गया, मुझे एक का ही चाहिए, बस इसका चाहिए। तो अब इसको कैसे दें, कैसे मतलब इसको डील करें, कैसे कर सकते हैं इसको? तो उसके लिए हम लोगों ने एट्रीब्यूट, जो एचटीएमएल का एट्रीब्यूट वाला वीडियो था, ग्लोबल एट्रीब्यूट वाला वीडियो था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि हम लोग Class एट्रीब्यूट हर एक Element पे दे सकते हैं और उसका यूज़ हम लोग यहाँ पे एचटीएमएल में नहीं करते हैं और वो कुछ चेंज भी नहीं करता है। इसका यूज़ हम लोग CSS में करते हैं। हम लोगों ने वो वीडियो देखी थी, हम लोगों ने उस वीडियो के अंदर ये देखा था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं, ग्लोबल वर्सेस कस्टम एट्रीब्यूट नाम से वो वीडियो है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। मैं यहाँ पे आई बटन पे उसका लिंक भी दे दूंगा, अभी यहाँ पे कहीं आ, आ रहा होगा, इधर या इधर कहीं भी आ रहा होगा, ठीक। तो यहाँ पर मैं यहाँ पे Class दे सकता हूँ, Class कोई भी इसकी Class की कुछ भी वैल्यू दे सकता हूँ मैं। तो यहाँ पे दे देता हूँ HTML, ठीक। तो मैंने यहाँ पे Class HTML दे दिया है। अब इसको मुझे अगर स्टाइल करना है, बस इसी को चेंज करना है, ठीक। तो यहाँ पर आके तुम्हें ये Element को हटाओ, क्योंकि ये Element सभी एलिमेंट्स को, सभी li को सेलेक्ट कर रहा है, ठीक। यहाँ पे तुम्हें डॉट लिख के फिर HTML लिखना है। तो डॉट होता है Class सेलेक्टर, मतलब किसी भी Element के ऊपर अगर तुमने Class दिया है कुछ भी, तो अगर उसको CSS के अंदर तुम्हें सेलेक्ट करना है तो तुम्हें लगाना है डॉट, और फिर वो जो Class तुमने दी थी, जैसे इसके अंदर मैंने HTML दिया था, तो यहाँ पर मैंने लगा दिया HTML, उसके आगे डॉट। तो अगर इसको अगर हम लोग चल के देखेंगे यहाँ पर, तो देखो बस यही वाला सेलेक्ट हुआ है, है ना। अच्छा मस्त है। तो अब देखो, अब ऐसे तुम्हारा काम है। चलो मैं एक को और कर देता हूँ, CSS को यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। CSS मैंने यहाँ पे कर दिया, और फिर यहाँ पे लिखूंगा dot CSS colour is equal to blue. और हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी हमारा जो CSS का रूल है जब वो एंड हो जाए, मतलब ये प्रॉपर्टी, तो उसके बाद यहाँ पे सेमी कॉलन लगाना है। ये VS Code automatic semi colon दे देता है, ठीक। तो उसको लगा के रखना है, उसको हटाना नहीं है। तो CSS का मैंने कलर दे दिया ब्लू, तो ये देखो ब्लू कलर हो गया, ठीक। अब तुम्हारा ये काम है कि इन तीनों को तुम खुद से कलर दो, ठीक। तो चलो जाओ कलर दो, देख करके देखो। इसको दे दो येलो कलर, इसको दे दो स्काई, क्या होता है स्काई ब्लू, इसको स्काई ब्लू दे दो, और इसको भी जो भी तुम्हें समझ आए वो दे दो। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपने सभी का कलर दे दिया होगा, सभी को Class दे के सभी को अलग अलग कलर दे दिया होगा, ठीक। तो अब मैं खुद कर देता हूँ, यहाँ पे इसको Class दे देते हैं JS, इसको कलर दे दिया येलो। ये हल्का सा अजीब लग रहा है कलर, लेकिन अभी के लिए यही रहने दो, ठीक। अब यहाँ पे class दे देंगे रिएक्ट, इसको कलर दे देते हैं स्काई ब्लू, ठीक। तो अब देखो ये कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है, मतलब H T M L C S S का तो ठीक ठीक दिख रहा था मतलब आ, लेकिन जावास्क्रिप्ट और रिएक्ट का थोड़ा सा अजीब लग रहा है अभी। अब देखो अगर मैं चाहूँ टेलविंड को क्या कलर दूँ, तो टेलविंड का आप देखो यहाँ पे अगर आके देखेंगे तो रिएक्ट और टेलविंड का काफ़ी क्लोज कलर है, ठीक, काफ़ी सिमिलर है। तो अब यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका है यहाँ पे डिस्कस करने का। अभी तक हम लोगों ने CSS में बस केवल ऐसे ही कलर दिए हैं, नाम लिख के बस दिया है, ठीक। लेकिन CSS को CSS के अंदर केवल नाम के द्वारा कलर नहीं दे सकते हैं, और इसमें कलर की कई सारी वैल्यूज़ होती हैं वो भी दे सकते हैं, ठीक। तो ये जो नाम है एक, एक लिमिटेड ही होगा। अगर मैं कंट्रोल स्पेस यहाँ पे दबाऊंगा तो लगभग सौ डेढ़ सौ इतने ही नाम होंगे, ठीक, इससे ज़्यादा नाम नहीं है। लेकिन कलर्स तो बहुत सारे हो सकते हैं, मिलियंस ऑफ जो हमारा डिस्प्ले होता है वो मिलियंस सिक्सटीन मिलियन कलर्स दिखा सकता है, ठीक। तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हेक्स कोड होता है और आरजीबी दो अलग अलग फॉर्मेट होते हैं और एक एचएसएल फॉर्मेट होता है, ठीक। तीन अलग अलग तरह के फॉर्मेट होते हैं। तो उसमें कलर का कोड रिप्रेजेंट करते हैं, एक कोड लिख के कलर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पर हवर करूँ तो इसका आरजीबी वर्जन यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक। ये आरजीबी में इसका कलर क्या होगा, कलर कोड। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखो अभी ये मतलब वो आरजीबी नहीं लिख के आया वहाँ पे, ये एक्स का हेक्स कोड आ गया है, ठीक। देखो अगर फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये एचएसएल फॉर्मेट आ जाएगा। फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये एच डब्ल्यू बी कोई एक नया फॉर्मेट है, ये आ, आ जाएगा इसका, ठीक। और फिर ये आर जी बी आ गया यहाँ पे। कलर्स को ऐसे ही आ, कलर के कोड में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हर एक कलर का एक कोड होता है, चाहे वो रेड हो, ग्रीन हो, ब्लू हो या किसी भी रंग का कोई भी अलग शेड हो, तो उसका एक कोई कलर कोड होता है जिनको हम लोग या तो आर जी बी में या तो देखो ये R G B R G B colour code है, ठीक, या तो हेक्स में, ये हेक्स कलर है, ठीक, इसको बोलते हैं हेक्स कलर कोड, ठीक। इसको कभी हम लोग डिटेल में समझ लेंगे कि इसका मतलब क्या होता है, पहला फिर दूसरा ये क्या मतलब होता है। अभी तुम्हें ज़्यादा मतलब समझने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें सीधा कलर कोड मिलेगा, तुम्हें उसको अप्लाई करना होगा, ठीक। तो जैसे कि ये अगर मैं HTML का जो HTML है इसका एग्जैक्ट कलर कोड ढूँढने जाऊं तो कैसे मिलेगा हमें, क्योंकि ये एग्जैक्ट रेड तो नहीं है। देखो ये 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 रेड है हमारा और ये है हल्का सा मतलब ऑरेंज टाइप में, हल्का सा रेड से थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक। तो अगर मुझे इसका कलर कोड फाइंड करना है तो उसके लिए एक एक्सटेंशन होता है, क्रोम का एक्सटेंशन, ठीक। अगर आ, मैं यहाँ पर जाऊँ तो कलर पिकर क्रोम एक्सटेंशन ये सर्च करो तो यहाँ पर आ जाएगा ये कलर पिकर आई ड्रॉपर, ठीक। तो ये वाला एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लो अपने में, ऐड कर लो। ये एक्सटेंशन ऐड हो गया। अब यहाँ पर जाके एक बार पिन कर दो, एक बार पिन कर दोगे तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। तो हाँ, यहाँ पर कलर पिकर के ऊपर क्लिक करो, तुम्हारे पास कुछ ऐसा ऐसा आ जाएगा, ठीक। और फिर इस पे जाओ, यहाँ पर जहाँ पे भी तुम्हें रेड दिख रहा है ये, इस पे क्लिक करोगे ये हेक्स कोड और आरजीबी दोनों दिखा देगा, ठीक। तो हम लोग नॉर्मली आरजीबी नहीं यूज़ करते हैं, हम लोग हेक्स कलर यूज़ करते हैं, हेक्स कोड। तो इसको कॉपी कर लो और यहाँ पर लाके ये पेस्ट कर दो, ठीक। ये हैश ऑलरेडी था हम लोग के पास, तो वो हैश नहीं देता। अगर मैं विंडोज़ भी दबाऊंगा तो ये हैश के बाद वाला पूरा देता है, ठीक। तो तुम्हें हैश अपने मन से लगा देना है यहाँ पे और पेस्ट कर देना है। तो अब ये हुआ है एक्चुअल कलर, रेड नहीं था वो, ठीक। ये एक्चुअल HTML का कलर है, ठीक। अब HTML का कलर कर दिया। अब हम लोग ग्री ऐसे ही CSS का कलर कर देंगे, इसको ऐसे करेंगे। और हो सकता है आप में ऐसा है अगर, तो इस पर एक बार क्लिक कर दो, ठीक, तो ये आ जाएगा, ये आने लगेगा, ठीक। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये आ गया। अब यहाँ पर क्लिक करके ये कलर कोड में कॉपी कर लूँगा। मैंने कॉपी किया, यहाँ पर आके इसको ब्लू ना करके मैं हैश करूँगा और फिर ये कलर कोड पेस्ट कर दूँगा। तो ये काफ़ी हद तक क्लोज है, लेकिन हम लोग अब एग्जैक्ट उसका कलर कोड बता रहे हैं जो कि CSS का है, ठीक। ऐसे ही जावास्क्रिप्ट का अगर हम लोग देखेंगे आके, तो अगर ऐसा कुछ आ रहा है तो एक बार इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आएंगे, ये आ, कुछ अजीब सा हो रहा है, हाँ ये आ गया, ठीक। तो यहाँ पर आ, ऐसे आ, इस पर क्लिक करके कॉपी कर लेंगे और अपने यहाँ पे आके येलो को हटा के ये कर देंगे, ठीक। ऐसे ही रिएक्ट का कर लेते हैं, रिएक्ट का कलर कोड, ये रिएक्ट का कलर कोड कॉपी हो गया है, ठीक। अब यहाँ पे टेलविंड का भी कर लेंगे ऐसे ही, टेलविंड का कलर हमें कहाँ से मिलेगा, यहाँ है कलर। तो किसी भी Element पे हम लोग ऐसे करेंगे और अगर आप में ऐसा आ रहा है तो इस इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो अपने आप ये ऐसा हो जाएगा। ठीक, तो ये ऐसा हो गया। अब इसको मैं कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा हैश लगा के। ठीक, तो अब हमने हर एक आ, हर एक का एक खुद का कलर दे दिया हमने। ठीक, हर एक का हमने उसका जो एक्चुअल कलर होता है वो दे दिया है। ठीक, तो अब ये इसको थोड़ा सा फॉन्ट वेट इसका बढ़ा देते हैं। ठीक, तो अब मुझे मान लो हर एक एल का फॉन्ट वेट बढ़ाना है तो हम लोग लिखेंगे एल आई और फॉन्ट वेट इसको कर दो 700, थोड़ा सा मोटा हो जाएगा तो क्लियर दिखेगा। तो ये थोड़ा सा मोटा मैंने कर दिया इसको। ठीक, तो देखो ये वाली स्टाइल जो है हर एक पे अप्लाई हो रही है क्योंकि हर एक एल है। ठीक, लेकिन ये सारी स्टाइल एक एक पे अप्लाई हो रही है, हर एक हर एक पे नहीं अप्लाई हो रही है, केवल एक पे अप्लाई हो रही है। ठीक, तो ये हो गया class सेलेक्टर। अब class सेलेक्टर के बाद आता है id सेलेक्टर। ठीक, id सेलेक्टर भी होता है, हम लोगों ने ग्लोबल एट्रीब्यूट्स वाले वीडियो में देखा था, id सेलेक्टर भी होता है एक चीज। तो अगर मैं यहाँ पे id दूं, id is equal to H T M L ही दे देते हैं। तो अब इसको कैसे सेलेक्ट करेंगे, इसको कैसे सेलेक्ट करेंगे? अब इसको सेलेक्ट करने के लिए id को यूज़ करने के लिए हमें हैश देना पड़ता है। ठीक, हैश फिर HTML, हैश हैश लिखेंगे, फिर उसके बाद जो भी id की वैल्यू है वो डालेंगे, फिर वहाँ पर लिखेंगे जो भी हमें लिखना है, जो भी स्टाइल अप्लाई करना है। तो जैसे कि मुझे फॉन्ट साइज़ देनी है, फॉन्ट साइज़ 32 32 पिक्सल कर देनी है। तो ये देखो इसकी साइज़ 32 पिक्सल हो गई। तो ये हम लोगों ने id सेलेक्टर का यूज़ किया है, ठीक, और उसको स्टाइल दी है। ठीक, तो आप लोग भी इसको id सेलेक्टर दीजिए हर एक को और उसका फॉन्ट साइज़ बढ़ा दीजिए, 32 कर दीजिए, आपका टास्क है। ठीक, अब चलो मैं आप वीडियो पॉज करके कर दीजिए, मैं इसको फटाफट कर देता हूँ वीडियो फास्ट फॉरवर्ड करके। तो ये देखो मैंने वीडियो फास्ट फॉरवर्ड करके सबकी फॉन्ट साइज़ बढ़ा दी है, सबको id दे दिया था मैंने अलग अलग, ठीक, फिर सबकी फॉन्ट साइज़ मैंने बढ़ा दिया। तो अब इसका फ़ायदा क्या है, जब सेम ही स्टाइल देना था तो अगर मैं इसको चाहूँ तो इन सबको कमेंट करके मैं फॉन्ट साइज़ एक जगह पे दे दूँ सबको जब सेम ही चीज़ देना था तो एक ही जगह पे दे दूंगा, बढ़ जाएगा, ठीक। तो नॉर्मली जब हम लोग को सेम स्टाइल देना होता है तो हम लोग सेम सेलेक्टर यूज़ करते हैं, ठीक। इस केस में ये ये वैलिड था, ठीक, इस केस में ये सही था, ये रीजनेबल था। हम लोगों ने अलग अलग Class दी और फिर उसका अलग अलग कलर क्योंकि देना था हमें, और इस केस में हमें अलग अलग फॉन्ट साइज नहीं देना था, सेम फॉन्ट साइज देना था, तो सीधा एल I को यूज़ कर लो क्योंकि एल I एक ही बार में सबको सेलेक्ट कर देगा, ठीक। तो यहाँ पर ऐसे नहीं यूज़ करेंगे हम लोग को, अगर अलग अलग यूज़ करना है, ठीक, मतलब अलग अलग करके सेलेक्ट करना है तो अलग अलग स्टाइल भी देना होगा, ठीक। तो आ, वैसे अगर दे दोगे तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं है कि काम नहीं करेगा, बस तुम्हारा कोड रिपीट होगा फालतू में, एक्स्ट्रा कोड रहेगा, ठीक। ये सेलेक्ट नहीं होता जल्दी, स्क्रॉल हो जाता है ऊपर नीचे, ठीक। तो ये बस मैंने समझाने के लिए यहाँ पे लिख दिया, अलग अलग आईडी दे दी और उसको फॉन्ट साइज दे दिया, ठीक। बस समझाने के लिए कि हम लोग यहाँ पे आईडी का यूज़ करके भी सेलेक्ट कर सकते हैं Element को, आईडी नाम का भी एक सेलेक्टर होता है, ठीक। तो ये हम लोगों ने देख लिया आईडी सेलेक्टर। अब एक होता है एट्रीब्यूट सेलेक्टर, ठीक। एट्रीब्यूट सेलेक्टर वो क्या होता है, तो जैसे कि हमारा यहाँ पर किस कोई भी ऐसा Element है नहीं जहाँ पे यहाँ कोई एट्रीब्यूट हो, ठीक। तो यहाँ पे अच्छा तुम बता सकते हो कि यहाँ पे हमारा कोई Element जिसके ऊपर कोई एट्रीब्यूट हो, बताओ। देखो ये Class एक एट्रीब्यूट है, ठीक, और आईडी भी एक एट्रीब्यूट है, तो हम लोग इस इसको एज अ एट्रीब्यूट सेलेक्टर भी यूज कर सकते हैं, ठीक। तो देखो कैसे यूज करेंगे, हम लोग ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। एट्रीब्यूट सेलेक्टर का सिंटैक्स ऐसे होता है, जैसे कि Class सेलेक्टर को हम लोग डॉट से यूज कर सेलेक्ट करते हैं और आईडी को हम लोग हैश से सेलेक्ट करते हैं और एट्रीब्यूट को हम लोग सेलेक्ट करते हैं ऐसे ब्रैकेट के अंदर लिख के। ब्रैकेट के अंदर अगर हम लोग लिखेंगे Class, ठीक, और फिर यहाँ पे अगर कर देंगे आ, क्या कर दें यहाँ पे बैकग्राउंड कलर अगर कर दें, ठीक। बैकग्राउंड कलर अभी हम लोगों ने नहीं देखा है, लेकिन बैकग्राउंड कलर अगर हम लोग कर देते हैं ग्रीन, तो ये बैकग्राउंड कलर चेंज करता है, ठीक। तो देखो सारे का बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। तो इसने किसको सेलेक्ट किया है, ऐसा Element जिसके ऊपर Class एट्रीब्यूट दिया हो, ठीक। तो बस केवल इन्हीं पांच के ऊपर Class एट्रीब्यूट दिया गया था। अगर मैं यहाँ पे Class एट्रीब्यूट दे दूं, ठीक, Class, उसकी वैल्यू चाहे कुछ दो चाहे ना दो, ये ऑटोमेटिक उस Element को सेलेक्ट कर देगा जिस पर वो एट्रीब्यूट लगा है, ठीक। तुम चाहो तो ये इक्वल टू और ये भी ना दो, बस केवल Class अगर वहां पे लिख दिया है, ठीक, तो वो एक एट्रीब्यूट बन गया, ठीक। और तुमने यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लिया है Class एट्रीब्यूट से, एट्रीब्यूट सेलेक्टर का यूज करके। तुम चाहो तो यहाँ पर कोई भी एट्रीब्यूट दे दो, ठीक।
जैसे तुमने यहाँ पे दे दिया, मैंने जैसे मैं अपना नाम अनुराग यहाँ पे दे देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने एक एट्रीब्यूट दे दिया है, ठीक, और इसका यूज़ करके मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ उस Element को। तो एट्रीब्यूट सेलेक्टर को यूज़ करने के लिए हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं और फिर उसके अंदर हम लोग देंगे बैकग्राउंड कलर रेड। चलो रेड दे देते हैं आज, यहाँ पर मैंने रेड दे दिया। अब देखो ये आँख में कितना तेज गड़ रहा है, इसीलिए मैं रेड नहीं देता हूँ, ठीक। अगर मैं यही रेड इधर जाके दे दूंगा तो बहुत ज़्यादा तेज हो जाएगा, अभी खुद ही लिख देते हैं, ठीक। तो ये देखो कितना ज़्यादा ब्राइट है ये कलर, ठीक। तो इसीलिए मैं अवॉइड करता हूँ रेड को यूज़ करना। तो यहाँ पे कुछ और कलर दे देते हैं, आ, ये जो भी कोई ब्लू है, ठीक। तो ये एट्रीब्यूट सेलेक्टर होता है। कोई भी Element के अंदर जब हम लोग कोई भी एक वैल्यू लिख देते हैं, Element का जो टैग होता है वहाँ पे अगर कोई भी वैल्यू लिख देंगे तो एक एट्रीब्यूट बन जाता है वो। अब चाहो तो उसके इज इक्वल टू कुछ लिख दो, ठीक, उसके इज इक्वल टू लिख दो, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रो कोडर, ठीक, ये लिख दिया। तो इज इक्वल टू भी चाहो तो तुम तुम कुछ लिख सकते हो, ठीक, तो भी वो एक एट्रीब्यूट रहेगा। अगर इज इक्वल टू कुछ भी नहीं लिखोगे तब भी वो एट्रीब्यूट रहता है। इस केस में इस एट्रीब्यूट की कोई वैल्यू है, और जब भी इसके पहले हम लोग नहीं लिखे थे तो कोई वैल्यू नहीं देते तो उसकी कोई वैल्यू नहीं थी। तो अगर वैल्यू दिया है तब भी हम लोग उसको उसको एज अ वैल्यू भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब इस पूरे को अगर कॉपी करके यहाँ पर अगर हम लोग पेस्ट कर देंगे, इसको हटा दो पहले था, तब भी उस Element को सेलेक्ट कर देगा, ठीक। अब इसमें देखो आ, क्या डिफरेंस आता है। अगर यहाँ पर यहाँ पर भी मैं अनुराग एट्रीब्यूट दे देता हूँ, अगर यहाँ पर अनुराग इज इक्वल टू कुछ दूसरा लिख देता हूँ, जैसे कि कोडर लिख दिया, ठीक, तो देखो इस वाले को उसने नहीं सेलेक्ट किया, ठीक, क्योंकि यहाँ पे Anurag is equal to coder है, ठीक। यहाँ पर मैं और स्पेसिफिक हो गया हूँ, ठीक। अगर मैं केवल अनुराग कर देता हूँ, ठीक, तो देखो ये दोनों को सेलेक्ट कर लेगा, क्योंकि दोनों Element के ऊपर अनुराग एट्रीब्यूट है, लेकिन दोनों एट्रीब्यूट की वैल्यूज अलग हैं, ठीक। तो अनुराग इज इक्वल टू अगर प्रो कोडर कर दूंगा तो बस केवल ये सेलेक्ट होगा, क्योंकि इसके ऊपर जो अनुराग की वैल्यू है ये प्रो कोडर है, और और इसके ऊपर अनुराग की वैल्यू है कोडर। तो अगर मैं इस कोडर को कॉपी करके यहाँ पर लिखूंगा तो वो चीज़ हट जाएगा, यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, क्योंकि अब उसकी वैल्यू चेंज हो चुकी है। तो इस तरह से हम लोग एट्रीब्यूट सेलेक्टर को भी यूज़ करके हम लोग एलिमेंट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मोस्ट ऑफ द केस में, लगभग 90% ऑफ द केस में हम लोग class सेलेक्टर ही यूज़ करेंगे। कभी कभी हम लोग को ज़रूरत पड़ेगी Id सेलेक्टर की, और एट्रीब्यूट सेलेक्टर की और भी कम ज़रूरत पड़ती है, उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। और फिर इसके बाद एक और भी सेलेक्टर होता है, वो कि वो एक कॉम्बिनेटर सेलेक्टर होता है। मतलब हम लोग दो सेलेक्टर को कंबाइन कर लेते हैं आपस में, दो एलिमेंट्स को कंबाइन करके फिर सेलेक्ट करते हैं, ठीक। तो वो कैसे काम करता है, चलो मैं यहाँ पे एक एग्जांपल के थ्रू दिखाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एक पी टैग भी डाल देता हूँ, इधर ही सीधा ऊपर ही डाल देते हैं, हाय, ठीक, hi my name is something, ठीक। तो मैंने यहाँ पर एक यूएल टैग के अंदर मैंने एक पी टैग डाल दिया, ठीक। तो अगर मैं इस अगर मैं चाहूँ तो पी टैग का अगर कलर दूँ, कलर ग्रीन दे देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर जितने भी पी टैग्स हैं, देखो इसका भी कलर ग्रीन हो गया है, कलर के यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, ज़्यादा क्लियर रहेगा, ठीक। तो ये बैकग्राउंड कलर दे दिया मैंने ग्रीन, तो ये देखो इसका कलर ग्रीन हो गया, ठीक। और यहाँ से ये ग्रीन कलर हटा देते हैं, ये चीज़ इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, कंट्रोल स्लैश प्रेस करके इसको मैंने कमेंट कर दिया, ठीक। तो मैंने देखो क्या किया है, अभी पी टैग को सेलेक्ट किया है, उसका बैकग्राउंड कलर ग्रीन दे दिया है। तो यहाँ पर एक ये वाला पी टैग था और ये ये वाला पी टैग था, तो ये दोनों सेलेक्ट हो गया है और उसका कलर ग्रीन हो गया है। तो अगर मैं चाहूँ तो ऐसा पी टैग सेलेक्ट कर सकता हूँ जो कि केवल यूएल के अंदर है, ठीक। तो अगर मैं मुझे ऐसा करना है तो यहाँ पे बस आके यूएल और स्पेस लगा देना है, तो ये ऐसा हो जाएगा कि वो वाला पी टैग सेलेक्ट करो जो कि यूएल के अंदर है, ठीक। तो यहाँ पे आके अगर देखोगे तो देखो वही वाला सेलेक्ट हुआ है जो कि यूएल के अंदर है। तो यहाँ पे जब तुम यूएल और फिर स्पेस लगा देते हो तो ये बताता है कि इसका डिसेंडेंट, डिसेंडेंट यानी कि तुम समझ लो इसका चिल्ड्रन एक तरह से, ठीक, इसके अंदर मतलब इसके अंदर आ रहा है कि नहीं। तो ये सेलेक्टर क्या करेगा, यूएल के अंदर वाले पी टैग को देखेगा और फिर उसको उस पर अप्लाई करेगा ये, ठीक। तो ये केवल Element के साथ ही नहीं, ये हम लोग Class के साथ भी कंबाइन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर Class होती कोई, मान लो यहाँ पे Class होती वेब, ठीक, तो हम लोग सीधा ऐसे भी दे सकते थे। अगर हम लोग डॉट वेब करेंगे तो तो भी ये सेलेक्ट करेगा, ठीक। तो इस केस में क्या होगा, ये ऐसा सेलेक्ट करेगा कि ये वाला मतलब ऐसा पी टैग्स तुम ढूंढ के ढूंढ के सेलेक्ट करो जो कि वेब डॉट वेब Class के अंदर है, यानी कि आ, उस वाले Element के अंदर है जिसके ऊपर वेब Class लगी है, ठीक। तो ऐसे हम लोग डिसेंडेंट सेलेक्टर इसको बोलते हैं, और इस ऐसे हम लोग एक स्पेसिफिक उसके अंदर हम लोग घुस के सेलेक्ट कर सकते हैं एक Element के अंदर वाले Element को, ठीक। तो ये होता है डिसेंडेंट सेलेक्टर, ठीक। तो ये तो हो गया डिसेंडेंट सेलेक्टर। अब एक बहुत कूल सा सेलेक्टर है, आपको बहुत अच्छा लगेगा, वो होता है सूडो सूडो क्लासेस बोलते हैं उसको, सूडो सेलेक्टर या सूडो क्लासेस बोलते हैं। तो कई सारे सूडो क्लासेस या सूडो selectors होते हैं, उसमें से हम लोग केवल दो या तीन देखेंगे। सबसे कॉमनली जो होता है वो होता है hover.
तो चलो हम लोग देखते हैं ये हवर सूडो सेलेक्टर क्या करता है। तो जैसे हमारे पास ये है हेलो वर्ल्ड, ठीक। अगर मैं चाहता हूँ कि यूज़र का जब कर्सर यहाँ पर आए तो इसका कलर कुछ दूसरा हो जाए, कुछ भी हो जाए, ठीक। मान लो मैं यूज़र जब हवर करता है इसका चाहता हूँ कलर की ब्लू हो जाए, ठीक। तो मैं क्या करूँगा, इन सबको लिखा रहने दो, यहाँ पे नीचे आके हम लोग लिखते हैं। हम लोग अगर H1 का अगर ऐसे कर देंगे कलर ब्लू, तो ये हमेशा ब्लू रहेगा इसका कलर, ठीक। लेकिन मैं चाहता हूँ जब यूज़र इसके ऊपर कर्सर लेके आए तभी इसका कलर ब्लू हो, ठीक। तो उसके लिए होता है सूडो सेलेक्टर, उसको बोलते हैं हवर। तो उसको उसका सिंटैक्स ऐसा होता है कि कोई भी Element लिखो, कॉलन लगाओ, फिर यहाँ पे लिखो हवर। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया H1 के ऊपर जब हवर करें तो उसका कलर हो जाए ब्लू। तो ये पूरी लाइन इसको ये बता रही है। तो अगर मैं इसके ऊपर कर्सर लेके जाऊंगा तो देखो इसका कलर ब्लू हो गया, हटा लिया इसका कलर चेंज हो गया, ले गए इसका कलर फिर से ब्लू हो गया, हटा लिया फिर चेंज हो गया, ठीक। तो ऐसे हम लोग इंटरएक्टिविटी दे सकते हैं थोड़ा सा CSS का यूज़ करके। तो अब आपका काम है कि जब इस पर कोई हवर करे तो इसका कलर हो जाए ऑरेंज, या कोई भी जो भी आपको अच्छा लगे वो कलर दे दो, ठीक। तो वीडियो पॉज करो और करके दिखाओ मुझे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको कर लिया होगा, ठीक। तो चलो करके देखते हैं। तो ये क्या है, एक पी टैग है, यहाँ पर आके देखेंगे एक पी टैग है। तो अगर हम लोग ऐसा कर देंगे CSS में आके पी हवर, इसका कलर कर देते हैं ऑरेंज, कलर कर दिया ऑरेंज। अब इस पे अगर हवर कर रहे हैं तो इसका कलर चेंज हो रहा है, ठीक। इस पे हवर कर रहे हैं तो इसका भी कलर चेंज हो रहा है, लेकिन मुझे ये वाला नहीं चाहिए, मुझे बस केवल ये चाहिए, ठीक। तो आ, क्योंकि ये वाला भी पी टैग है, ये वाला भी पी टैग है, तो इसने सारे पी टैग को सेलेक्ट कर लिया। तो तुम चाहो तो ये यहाँ पे ऑलरेडी ये है, क्या दिया है, एक एट्रीब्यूट दिया है और उसके साथ उसकी कुछ वैल्यू भी दी है। तो अगर मैं केवल अनुराग करता हूँ, ठीक, अनुराग एट्रीब्यूट का यूज़ करता हूँ, तो ये देखो यहाँ पे पी को हम लोग हटा के यहाँ पे कोई भी सेलेक्टर रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने अब एट्रीब्यूट सेलेक्टर रख दिया, तो मैंने अनुराग दे दिया है, ठीक, अनुराग ये एट्रीब्यूट सेलेक्टर दे दिया है। अब मैं यहाँ पे चल के हवर करूंगा तो देखो इसका चेंज हो रहा है, लेकिन इसका भी चेंज हो रहा है, क्योंकि अनुराग एट्रीब्यूट इस पे भी है और इस पे भी है, तो दोनों का हो रहा है। तो हमें और स्पेसिफिक होना पड़ेगा, यानी कि इसकी वैल्यू भी बतानी पड़ेगी। तो यहाँ पे आके इसकी वैल्यू भी बता दो, पूरा लिख दो, अनुराग इक्वल टू प्रोकोडर, इतना लिख दोगे जब तो ये नहीं होगा अफेक्ट, बस केवल यही होगा, ठीक। तो ऐसे हम लोग स्पेसिफिक मतलब एक Element को टारगेट कर सकते हैं। तो नॉर्मली एट्रीब्यूट सेलेक्टर ऐसे इतना कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं, हम नॉर्मली Class ही यूज़ करेंगे। तो जैसे माई इंट्रो ऐसा कोई Class दे दो जो भी इससे एक इसका मीनिंग थोड़ा सा कैरी करता हो कि इसमें क्या लिखा है, तो माई इंट्रो है एक तरह से।
तो ऐसे Class दे दिया। तो Class देने के लिए एक कॉमन प्रैक्टिस होती है, इसको अगर दो वर्ड का कोई तुम Class दे रहे हो तो उसको हाइफन से, मतलब एक माइनस वाला जो सिंबल होता है इसको इससे सेपरेट कर देना है तुम्हें। तो ऐसे कर देंगे, यहाँ पे डॉट लगाएंगे और ये Class दे देंगे। तो ये हो गया हमारा Class सेलेक्टर। तो इसने बस उस Element को सेलेक्ट किया है और इस ये बता रहा है कि जब उस पर हवर किया जाए तो उसका कलर ऑरेंज हो जाए। तो यहाँ पर देखो अगर आएंगे हवर करेंगे तो उसका कलर ऑरेंज हो रहा है। तो ऐसे हम लोग थोड़ी सी इंटरेक्टिविटी अपनी साइट पे ला सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोगों ने देखा कि कैसे हम लोग अलग अलग तरह के selectors का यूज़ करके अपनी वेबसाइट को स्टाइल कर सकते हैं। अभी इसके अलावा भी बहुत सारे selectors होते हैं, लेकिन हम लोगों ने जो भी मोस्ट कॉमनली यूज selectors होते हैं उन्हें ही सीखा है। अगर सबको सीखने जाएंगे तो हमारा एकदम से पूरा माइंड ओवरलोड हो जाएगा, इसीलिए हम लोग सब कुछ नहीं सीखेंगे, बस उतना ही सीखेंगे जितना इनफ है साइट बनाने के लिए, ठीक। और वो सब बाद वो सब बाद में सीख लेंगे, ठीक। जैसे हम लोग प्रोजेक्ट बनाते रहेंगे वैसे वैसे हम लोग सीखते जाएंगे। तो सब कुछ अगर एक साथ ही सीखने जाएंगे तो हमारा माइंड ओवरलोड हो जाएगा और हम लोग फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। तो ये रहा हमारा class selector, ID selector, element selector और फिर एट्रीब्यूट सेलेक्टर, ये इतने हो गए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि आ, अभी अगर हम लोग यहाँ पे अगर आके एक चीज़ देख लें, ठीक, देखो यहाँ पर आ, Class, ये देखो Class दिया है, आ, Class CSS Class है और इसका कलर है ये, ठीक। और अगर यही CSS Class में अगर मैं यहाँ पे फिर से आके अगर एक चीज़ दे देता हूँ कलर, ठीक, यहाँ पे आके चलो मैं दे देता हूँ हॉट पिंक, ठीक, तो अभी देखना क्या होगा, इसका कलर हॉट पिंक हो गया। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि कौन सी स्टाइल्स कब ज़्यादा उसकी आ, मतलब कौन सी स्टाइल ज़्यादा उसका महत्व होता है, ठीक, कौन सी स्टाइल ज़्यादा पावरफुल होती है। जैसे कि इस केस में हम लोगों ने दोनों आ, मतलब आईडी का यूज़ करके हम लोगों ने कलर दिया और Class का यूज़ करके भी कलर दिया है, लेकिन हम हमारा जो आईडी का यूज़ करके कलर दिया था वो कलर यहाँ पे दिख रहा है। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यही पूरा फुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्पेसिफिसिटी इस टॉपिक का नाम होता है, ठीक, कौन सा हमारा जो सेलेक्टर है वो ज़्यादा स्पेसिफिक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि कौन सी स्टाइल ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, Class ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, Element ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, कि हमारा ये आईडी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है या एट्रीब्यूट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यही सब डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।